नमस्कार दोस्तों, asv Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, पिछले कल भारतीय डिफेंस को लेकर एक नहीं बल्कि तीन ऐसी खबरें निकल कर आ रही है जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। सबसे पहली अपडेट है भारत के फ्यूचरिस्टिक स्टेल्थ फाइटर जेट यानी कि AMCA की फर्स्ट फ्लाइट और भारतीय सेना में शामिल होने के टाइम को लेकर, जो कि एक बार फिर से डिले कर दिया गया है। वहीं पर हमारी दूसरी अपडेट है रशिया के एक ऐसे bomber को लेकर जो कि एक समय पर रशिया भारत को बेचने के लिए ना सिर्फ बिल्कुल तैयार था बल्कि उसने सामने से भारत को ऑफर तक भेज दिया था, लेकिन भारत सरकार ने रशिया के इस bomber को खरीदने से साफ इनकार कर दिया था और इसके पीछे जो वजह बताई जा रही है वो अपने आप में काफी शर्मनाक है। इसके अलावा तीसरी अपडेट तेजस फाइटर जेट के एक्सपोर्ट को लेकर है। तेजस एक बार फिर से एक बड़ी टेंडर रेस में रिजेक्ट हो गया है और एक बड़ा फेलियर बनने की राह पर चल पड़ा है। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज इस वीडियो को लाइक करके एंड तक देखते रहिए ताकि हमें आपके लिए और भी ऐसी ही वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं पहली अपडेट की। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि AMCA fighter jet का जो प्रोजेक्ट है वो इस वक्त हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड और एडीए यानी कि एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी जो कि डीआरडीओ का ही एक पार्ट है उनके पास है। और AMCA fighter jet की जितनी भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम है वो भी खुद डीआरडीओ ने ही किया है। और पिछले कल इसी डीआरडीओ की रिसर्च एंड डेवलपमेंट के chairman and secretary doctor Samir Kamat sir ने ये खबर दी है कि भारत के AMCA की इंडियन एयरफोर्स में इंडक्शन को लेकर जो साल 2032 तक का टाइम इनिशिएट किया जा रहा था वो अब 2032 नहीं बल्कि 2035 होगा, यानी कि AMCA fighter jet में एक बार फिर से और ज्यादा डिले होगा और 2035 तक ही भारत का AMCA इंडियन एयरफोर्स में शामिल होना शुरू हो पाएगा। और इस डिले के पीछे का कारण बताते हुए समीर कामत जी ने कहा कि ये सब कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी की तरफ से जो लेट अप्रूवल मिला है उसकी वजह से हो रहा है, क्योंकि AMCA प्रोजेक्ट आज से काफी समय पहले ही अपने डिजाइन फेज को पूरा कर चुका था और लगभग छह महीने पहले से यानी कि साल भर पहले ही AMCA को सीसीएस अप्रूवल मिल जाना चाहिए था। लेकिन ये अप्रूवल मिला कब? साल 2024 के मार्च महीने में। और अब जब अप्रूवल ही लेट मिला तो प्रोटोटाइप भी देर से बनना शुरू होगा और साल 2027 या फिर 2028 तक ही प्रोटोटाइप का काम पूरा हो पाएगा और तब जाकर AMCA के मेडन फ्लाइट टेस्ट शुरू हो पाएंगे, जो कि काफी लंबे समय तक चलेंगे, तकरीबन 4 से 5 साल तक। और तब जाकर कहीं 2033 या फिर 34 तक AMCA की असेंबली का काम प्रोडक्शन फेज में आएगा और 2035 तक इंडियन एयरफोर्स को अपना पहला स्टेल्थ फाइटर जेट AMCA मिल पाएगा। अब देखा जाए तो 2035 तक AMCA बनाने से भारत को ज्यादा फायदा नहीं मिलेगा, क्योंकि 2035 तक चाइना ने हजार से भी ज्यादा अपने जे ट्वेंटी फाइटर जेट को बनाकर अपनी सेना में शामिल करने का टारगेट रखा हुआ है और वो ये टारगेट आसानी से पूरा कर लेगा, क्योंकि चाइना हर साल तकरीबन 90 से लेकर 120 फाइटर जेट बना रहा है, यानी कि हर तीन से चार दिन में चाइना एक जे ट्वेंटी बना रहा है। और हम 2035 में साल भर में भी 20 से 30 AMCA बना ले तो भी बहुत बड़ी बात होगी और 2035 तक भी हमें AMCA मिल पाएगा ये भी कंफर्म नहीं है, क्योंकि अभी तक तो हमारा AMCA 2030 तक और 2032 तक आने वाला था। डीआरडीओ कब दोबारा से टाइमलाइन चेंज कर दे कोई कुछ नहीं कह सकता। हालांकि आपको लग रहा होगा कि इस चीज में सारी गलती सिर्फ भारत सरकार की है, लेकिन नहीं, भारत सरकार के साथ साथ इस चीज में डीआरडीओ भी खुद ही जिम्मेदार है, क्योंकि 2008 और 2009 में जब AMCA को लेकर काम शुरू हुआ था तब डीआरडीओ ने AMCA प्रोजेक्ट को 2019 और 2020 तक खत्म करने का टारगेट रखा था, जिसे बाद में कोरोना पेंडेमिक का बहाना देकर 2021 तक टाल दिया गया। 2021 में भी इसका काम पूरा नहीं हुआ तो फिर इन्होंने अपने इस प्रोजेक्ट की डेडलाइन को 2022 तक और बाद में 2023 तक के लिए एक्सटेंड कर दिया। अब जब इन्होंने खाली डिजाइन फेस और क्रिटिकल डिजाइन रिव्यू में ही 14 से लेकर 15 साल लगा दिए हैं तो फिर उन्हें अप्रूवल तो लेट मिलता ही। हमारा पॉइंट बस इतना है कि 2035 तक जब अमेरिका, रशिया, फ्रांस, ब्रिटेन और चाइना जैसे देश अपने सिक्स्थ जनरेशन फाइटर जेट की टेस्टिंग शुरू करेंगे, तब उस वक्त हम अपने फिफ्थ जनरेशन के AMCA मार्क वन की ही प्रोडक्शन पर अटके होंगे। मायने ये नहीं रखता कि हम क्या बना रहे हैं, मायने ये रखता है कि हम अपना काम समय से पूरा कर रहे हैं या फिर नहीं। एक तरफ हम चाइना से कंपटीशन की बात करते हैं, वहीं दूसरी तरफ हम चाइना की स्पीड का 50% तक भी अचीव नहीं कर पा रहे। एक तरह से कहे तो डीआरडीओ ने AMCA में डिले के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। चलिए बात करें अगर दूसरी अपडेट की, तो ये अपडेट है रशिया के T U twenty two M three bomber को लेकर। दरअसल रशिया का ये बॉम्बर दुनिया का one of the best bomber में से एक माना जाता है, जो कि सुपरसोनिक स्पीड के साथ साथ लगभग 7000 किलोमीटर तक उड़ सकता है। और अब खबर निकल कर आ रही है कि रशिया ने भारत को साल 2012 में ये बॉम्बर ऑफर किया था। साल 2012 में भारत जब रशिया के साथ अकुला क्लास की सबमरीन की लीजिंग और एडमिरल ग्रिगोरोविच एयरक्राफ्ट कैरियर खरीदने की डील को लेकर बातचीत कर रहा था, तब सामने से रशिया ने भारत को कॉम्प्रिहेंसिव मिलिट्री पैकेज के अंदर सबमरीन और एयरक्राफ्ट कैरियर के साथ साथ सस्ते में अपना tu 22 bomber खरीदने के लिए कहा था। लेकिन उस वक्त पिछली भारत सरकार ने रशिया को ये बॉम्बर खरीदने से साफ मना कर दिया था और ऐसा करने के पीछे पिछली सरकार ने जो कारण बताया था वो था बजट का ना होना। साथ ही सरकार का कहना था कि tu 22 की मेंटेनेंस और ऑपरेशनल कॉस्ट काफी ज्यादा है, जो कि अभी फिलहाल अफोर्डेबल नहीं है, इसलिए tu को खरीदना फिलहाल के लिए पॉसिबल नहीं है। लेकिन पिछले कल इस चीज को लेकर एक ऐसा खुलासा हुआ है जिसने पूरी कहानी को ही पलट कर रख दिया। पिछले कल एक रिपोर्ट में यह क्लेम किया गया है कि पिछली सरकार ने रशिया के tu-22 को रिजेक्ट बजट की वजह से नहीं बल्कि चाइना की वजह से किया था, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि भारत अपनी एयर पावर और डिफेंस कैपेबिलिटीज को बढ़ाए और इससे चाइना ऑफेंड हो जाए। पिछली सरकार का चाइना को लेकर थोड़ा सा सॉफ्ट स्टैंड था और रशियन बॉम्बर की वजह से भारत की लॉन्ग रेंज स्ट्राइक कैपेबिलिटीज को काफी बड़ा पुश मिल सकता था, जिससे कहीं ना कहीं चाइना के मन में भारत को लेकर एक नेगेटिव इमेज बन जाती और यही वो कारण था जिसे पिछली सरकार ने कंसिडर किया और रशिया के बॉम्बर को रिजेक्ट कर दिया। लेकिन बाद में हुआ क्या कि चाइना ने खुद के बॉम्बर्स को अपनी सेना में शामिल करके भारत के ऊपर एक बड़ा एडवांटेज हासिल कर लिया। अगर उस वक्त सरकार ने रशिया का बॉम्बर खरीद लिया होता तो आज हमारे पास भी एक बॉम्बर होता, जो कि अभी तक भी हमारे पास एक भी नहीं है। बात करें अगर तीसरी अपडेट की तो आज से कुछ दिन पहले फिलीपींस की तरफ से फाइटर जेट का एक टेंडर रिलीज किया गया था जो कि 1.04 बिलियन डॉलर्स का था। इस टेंडर में फिलीपींस ने विदेशी कंपनियों से कम से कम 12 नए फाइटर जेट मांगे थे जो कि 2027 तक डिलीवर किए जाने थे और इस टेंडर में भारत ने अपने तेजस फाइटर जेट को लेकर पार्टिसिपेट किया था। लेकिन अब खबर निकल कर आ रही है कि फिलीपींस ने शायद भारत के तेजस को खरीदने से मना कर दिया है, क्योंकि फिलीपींस की तरफ से जो फाइनल कंटेंडर्स की लिस्ट सामने आई है उसमें अमेरिका का एफ सिक्सटीन और स्वीडन के ग्रिपन को इंक्लूड किया गया है और एंड में इन्हीं दोनों के बीच मुकाबला होगा और जो जीतेगा उसे ही फिलीपींस का टेंडर दिया जाएगा। भारत का तेजस इस रेस से बाहर हो चुका है, वो भी तब जब भारत ने तेजस को लेकर लोकल प्रोडक्शन के साथ साथ ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल के एनजी वेरिएंट का ऑफर दिया था। अगर इतना सब कुछ करने के बावजूद भी कोई देश हमारा तेजस रिजेक्ट कर सकता है तो हमें इस रियलिटी को एक्सेप्ट करना चाहिए कि हमारा तेजस शायद एक्सपोर्ट क्राइटेरिया को पूरा नहीं करता। हालांकि अभी तक इस मुद्दे पर एचएएल की तरफ से कोई फाइनल कंफर्मेशन नहीं आई है, लेकिन इतना तो साफ है कि फिलीपींस को अब हमारा तेजस एक्सपोर्ट करने का सपना सिर्फ सपना ही रह गया है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या कभी भारत अपने तेजस फाइटर जेट को एक्सपोर्ट कर भी पाएगा या फिर नहीं? कमेंट करके जरूर बताना और जाने से पहले ASV knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।